इंडिया में कस्टडी डेथ्स एक बहुत ही सीरियस ह्यूमन राइट्स इश्यू है। ये एक ऐसा दुख है जो हमारे जस्टिस सिस्टम में छुपी हुई क्रूरता और जवाबदेही की कमी को दिखाता है। मौतें पुलिस कस्टडी में, जुडिशियल कस्टडी में, यहां तक कि आर्मी या पैरामिलिट्री फोर्सेस की हिरासत में भी होती हैं। ये मौतें अक्सर टॉर्चर, लापरवाही या फिर फेक एनकाउंटर्स का नतीजा होती हैं। पीड़ित अक्सर समाज के वो लोग होते हैं जिनकी कोई नहीं सुनता। गरीब, दलित, आदिवासी या धार्मिक अल्पसंख्यक। कस्टडी डेथ्स न सिर्फ पीड़ितों और उनके परिवारों के लिए दुखद होती हैं, बल्कि ये कानून के शासन और देश की छवि को भी धूमिल करती हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जीवन के अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा के लिए मजबूत सुरक्षा उपाय देता है। अनुच्छेद 20 अपराधों के लिए दोषसिद्धि के संबंध में संरक्षण प्रदान करता है। अनुच्छेद 21 यह सुनिश्चित करता है कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 22 गिरफ्तारी और हिरासत में लिए गए व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करता है। इसके अलावा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 हिरासत में लिए गए व्यक्तियों के साथ व्यवहार के लिए दिशा निर्देश निर्धारित करता है। उदाहरण के लिए crpc की धारा 50 के का गिरफ्तारी के दौरान व्यक्ति को उसके अधिकारों से अवगत कराने का प्रावधान करती है, जिसमें चुप रहने का अधिकार और वकील से सलाह लेने का अधिकार शामिल है। पुलिस लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की पहली कड़ी होती है और हिरासत में लिए गए व्यक्तियों की सुरक्षा और भलाई के लिए जिम्मेदार होती है। हालांकि पुलिस ब्रूटैलिटी और सजा से मुक्ति की संस्कृति हिरासत में होने वाली मौतों का एक बड़ा कारण है। पुलिस अक्सर जांच के दौरान जबरदस्ती और प्रताड़ना का सहारा लेती है और हिरासत में मौतों को आत्महत्या या प्राकृतिक कारण बताकर अपराध छिपाने की कोशिश करती है। पुलिस जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए मजबूत व्यवस्था का न होना एक गंभीर चिंता का विषय है। सेक्शन 4 हिरासत में मौतों के आंकड़े और न्यायिक हस्तक्षेप। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन NHRC के आंकड़े भारत में हिरासत में मौतों की गंभीरता को दर्शाते हैं। एनएचआरसी के अनुसार 2019-20 में पुलिस कस्टडी में एक सात सौ तेरह मौतें हुईं। न्यायिक हिरासत में भी मौतें एक चिंता का विषय हैं, जहां 2019 में एक सात सौ इकहत्तर मौतें दर्ज की गईं। सुप्रीम कोर्ट ने हिरासत में होने वाली मौतों के मुद्दे पर कई ऐतिहासिक फैसले दिए हैं। उन्नीस सौ।
में Dk basu बनाम पश्चिम बंगाल राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने गिरफ्तारी और हिरासत के दौरान पालन किए जाने वाले दिशा निर्देश जारी किए, जिनका मकसद पुलिस ज्यादती को रोकना और हिरासत में लिए गए व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करना था। सेक्शन पांच, निष्कर्ष, समाधान और रोकथाम। हिरासत में होने वाली मौतों को रोकने के लिए एक बहुआयामी दृष्टिकोण की आवश्यकता है। पुलिस सुधार, जवाबदेही तय करने के लिए मजबूत व्यवस्था और पीड़ितों के लिए न्याय तक आसान पहुंच सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है। स्वतंत्र जांच एजेंसियां, पुलिस कर्मियों के लिए संवेदीकरण प्रशिक्षण और हिरासत केंद्रों में सीसीटीवी कैमरों की स्थापना कुछ प्रभावी कदम हो सकते हैं। सबसे जरूरी है मानवाधिकारों के प्रति बिल्कुल भी ढील ना देने की संस्कृति को बढ़ावा देना।